आज की इस लैब में आप लोगों को infix एक्सप्रेशन को postfix एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करने के लिए प्रोग्राम बनाना है। तो यहाँ आपको infix to postfix conversion करना है बाय यूजिंग stack. तो ये भी stack का एक एप्लीकेशन है। कंप्यूटर के अंदर जब भी हम कोई infix एक्सप्रेशन लिखते हैं, तब पहले कंप्यूटर उस infix एक्सप्रेशन को postfix एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करता है और उसके बाद ही उस postfix एक्सप्रेशन को कंप्यूटर इवेल्युएट करता है। तो stack की हेल्प से किसी भी infix एक्सप्रेशन को postfix एक्सप्रेशन में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं हम बाय यूजिंग stack, आइए इस चीज़ को समझते हैं। तो हम अल्गोरिथम के अकॉर्डिंग ही बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि हमारा ये जो infix एक्सप्रेशन है इसके एंड में एक पैरेंथेसिस लगा देंगे, जो कि होगा हमारा क्लोजिंग पैरेंथेसिस। अब हमने ये एक टेबल बना रखी है, इस टेबल के थ्रू हम लिखते जाएंगे कि stack का क्या स्टेटस है और हमारे postfix एक्सप्रेशन का क्या स्टेटस है, कौन-कौन से सिंबल हम स्कैन कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें हम इस टेबल के अंदर लिखते चले जाएंगे। तो ये जो हमने एक क्लोजिंग पैरेंथेसिस लगाया है, ये एक तरह से इंडिकेटर का काम करेगा हमारे लिए कि हाँ, हमारा ये एक्सप्रेशन यहाँ आकर अब एंड हो गया है। उसी तरह से stack के अंदर भी आप शुरुआत में एक ओपन पैरेंथेसिस पुश कर देंगे। अब आइए देखते हैं कि किस तरह से कन्वर्जन होगा। तो यहाँ स्कैनिंग जो हम करेंगे इस एक्सप्रेशन की, तो वो स्कैनिंग हम करेंगे लेफ्ट टू राइट। तो सबसे लेफ्ट से हम स्कैनिंग को शुरू करेंगे। सबसे पहला सिंबल जो स्कैन होगा वो है ए। तो सबसे पहला सिंबल जो स्कैन हुआ है हमारा वो है कैपिटल लेटर ए। तो हमने यहाँ सिंबल के नीचे सिंबल वाला जो हमने कॉलम बनाया है इसमें ए लिख दिया। इस कॉलम के अंदर हम उन सिंबल्स को लिख रहे हैं जिन सिंबल को हम स्कैन करते जा रहे हैं वन बाय वन। अब ये जो सिंबल जो कि हमने स्कैन किया है, ये सिंबल एक ऑपरेंड है। तो अगर ऑपरेंड होगा तो उसे हम कहाँ भेज देंगे? तो यदि ऑपरेंड हमें मिलता है स्कैन करने पर तो उसे हम एक्सप्रेशन में भेज देंगे, postfix एक्सप्रेशन में। तो यहाँ ये ऑपरेंड सीधा postfix एक्सप्रेशन में आ जाएगा। stack का स्टेटस अभी वही रहेगा जो है। तो यहाँ पर आ गया कैपिटल लेटर ए। अब क्या होगा, अब अगला सिंबल स्कैन किया जाएगा और अगला सिंबल कौन सा है, तो अगला सिंबल ये रहा प्लस। तो दूसरे नंबर पर जो सिंबल स्कैन किया गया है वो है प्लस। अब ज़रा गौर फरमाए, ये प्लस क्या है? ये एक ऑपरेटर है। तो अगर एक ऑपरेटर हमें मिलता है तो ऑपरेटर को हम कहाँ भेजेंगे, इस stack के अंदर।
तो stack के अंदर जब भी हम किसी ऑपरेटर को पुश करेंगे तो सबसे पहले हमें ये देख लेना है कि stack के टॉप पर कोई और ऑपरेटर ऐसा तो नहीं है जिसकी प्रायोरिटी हमारे इस ऑपरेटर से ज़्यादा है या इस ऑपरेटर के बराबर है। तो अभी हाल फ़िलहाल हम देखें तो stack के अंदर ऐसा कोई भी ऑपरेटर नहीं है जिसकी प्रायोरिटी प्लस से ज़्यादा हो या प्लस के बराबर हो, इसलिए हमने प्लस को यहाँ stack में पुश कर दिया। postfix एक्सप्रेशन में अभी हमारा ए ही है यहाँ पर। फिर आगे चलते हैं। अब अगला सिंबल जो स्कैन हुआ है वो है ओपनिंग पैरेंथेसिस। तो इसे क्या करना है, इसे हम stack के अंदर पुश कर देंगे। तो अगला सिंबल जो स्कैन हुआ है वो है ओपनिंग पैरेंथेसिस, तो इसे भी हमने stack के अंदर यहाँ पुश कर दिया है। फिर आगे चलते हैं। अगला सिंबल मिला है बी। तो बी यहाँ पर ऑपरेंड है। ऑपरेंड को कहाँ भेजा जाएगा? तो ऑपरेंड को भेजा जाएगा postfix एक्सप्रेशन के अंदर। तो हमने यहाँ ऑपरेंड को भेज दिया है postfix एक्सप्रेशन में। अब आगे चलते हैं। अगला सिंबल जो स्कैन हुआ है वो है एस्ट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेटर। तो ये एक ऑपरेटर है, ऑपरेटर को stack में भेजेंगे। पर stack में पुश करने से पहले हम ये देखेंगे कि कहीं कोई ऐसा ऑपरेटर तो नहीं है stack के टॉप पर जिसकी प्रायोरिटी इस मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर से भी ज़्यादा हो या इसके बराबर हो। तो हाल फिलहाल अगर हम देखें तो ऐसा कोई भी ऑपरेटर यहाँ stack के टॉप पर नहीं है, इसलिए हम इसे stack में पुश कर देंगे। तो इस तरह से हमने इस मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर को भी stack में पुश कर दिया। फिर आगे चलते हैं। अगला सिंबल जो स्कैन किया है वो है एक ऑपरेंड सी। तो इस ऑपरेंड को कहाँ भेज दिया जाएगा? तो इसे तो हम सीधा सीधा postfix एक्सप्रेशन में भेज देंगे। तो यहाँ आ गया है सी। तो आप ये सी में और पैरेंथेसिस में कंफ्यूज मत होना। तो postfix एक्सप्रेशन हमारा इस समय है ए बी सी। अब आगे चलते हैं, अगला सिंबल स्कैन करते हैं। तो अगला सिंबल जब स्कैन किया तो वो मिला हमें सब्ट्रैक्शन ऑपरेटर माइनस। तो माइनस हमें मिला है, माइनस एक ऑपरेटर है। अब ये एक ऑपरेटर है तो इसे हमें stack में पुश करना होगा, पर हमें एक बात का ख्याल रखना होगा कि stack के टॉप पर कहीं कोई ऐसा ऑपरेटर तो नहीं है जिसकी प्रायोरिटी इस माइनस से ज़्यादा है या माइनस के बराबर है। तो अगर हम इस वक्त stack पर नज़रें दौड़ाएँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस अभी ये करंट स्टेटस है हमारे stack का, तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर stack के टॉप पर एक ऑपरेटर है जो कि है मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर, ये रहा। तो इसकी प्रायोरिटी इस माइनस की प्रायोरिटी से क्या है, ज़्यादा है। तो फिर क्या करेंगे, तो ऐसी सूरत में इस मल्टीप्लिकेशन को अब हम इस stack से पॉप कर लेंगे और मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर को stack से पॉप करके हम कहाँ ले आएंगे, हमारे postfix एक्सप्रेशन के अंदर, और माइनस को stack में पुश कर देंगे। मतलब माइनस तो stack में हो जाएगा पुश और मल्टीप्लिकेशन stack से पॉप होकर चला जाएगा postfix एक्सप्रेशन के अंदर। तो कुछ इस तरह का नज़ारा होगा। मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर तो गया है बाहर, stack से पॉप हो गया है, यहाँ आ गया है माइनस और यहाँ एक्सप्रेशन में आ गया है कौन, एस्ट्रिक्स। चलिए अब आगे चलते हैं। अब अगला सिंबल जो यहाँ पर स्कैन हुआ है तो वो है ओपनिंग पैरेंथेसिस। ओपनिंग पैरेंथेसिस अगर मिलता है तो उसे हम stack में पुश कर देंगे। तो अगला सिंबल जो स्कैन हुआ है वो है ओपनिंग पैरेंथेसिस, तो इसे हमने stack में पुश कर दिया। अब आगे चलते हैं। अब अगला सिंबल स्कैन करने पर जो मिला है वो है कैपिटल लेटर डी। तो डी एक ऑपरेंड है। अब इसे हम कहाँ पहुँचा देंगे, सीधा एक्सप्रेशन के अंदर। तो यहाँ आ गया है डी। फिर आगे चलते हैं। अब हमें मिला है डिवीजन ऑपरेटर। तो ये एक ऑपरेटर है। ऑपरेटर को जाना होगा कहाँ पर, stack के अंदर। पर stack में इसे पुश करने से पहले हम इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे कि stack के टॉप पर कहीं कोई और ऐसा ऑपरेटर तो नहीं है जिसकी प्रायोरिटी डिवीजन ऑपरेटर से ज़्यादा हो या डिवीजन ऑपरेटर के बराबर हो। तो हाल फिलहाल हम अगर देखें तो stack के टॉप पर ऐसा कोई भी ऑपरेटर मौजूद नहीं है जिसकी प्रायोरिटी इस डिवीजन ऑपरेटर के बराबर है या डिवीजन ऑपरेटर से ज़्यादा है। इसलिए इस डिवीजन ऑपरेटर को हम stack के अंदर सीधा ही पुश कर देते हैं बिना कुछ पॉप किए। तो इस तरह से डिवीजन ऑपरेटर हमारे इस stack में पुश हो गया। अब अगला सिंबल जो स्कैन हुआ है वो है कैपिटल लेटर ई। तो ई तो सीधा सीधा चला जाएगा postfix एक्सप्रेशन के अंदर क्योंकि ये एक ऑपरेंड है।
तो यहाँ आ गया है अब ई। अब अगला जो सिंबल स्कैन हुआ है वो है एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर। तो इस एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर को हम stack के अंदर भेजेंगे। अब stack के अंदर हम इसे पुश तो करेंगे, पर पुश करने से पहले हम किस बात का ख्याल रखेंगे कि सबसे पहले हम ये देख लें कि stack के टॉप पर इस वक्त जो भी ऑपरेटर मौजूद है, कहीं उसकी प्रायोरिटी एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर से ज़्यादा या बराबर तो नहीं। तो अगर आप देखेंगे इस वक्त तो इस stack के टॉप पर जो ऑपरेटर है वो है डिवीजन ऑपरेटर, और डिवीजन ऑपरेटर की प्रायोरिटी एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर से होती है कम, इसलिए हमें यहाँ अब इस डिवीजन ऑपरेटर को पॉप नहीं करना है। अब आगे चलते हैं। तो अभी हमारा postfix एक्सप्रेशन तो ये रहा। अब अगला सिंबल स्कैन करते हैं। तो अगला सिंबल स्कैन करने पर हमें मिला है ऑपरेंड एफ, तो ये सीधा चला जाएगा एक्सप्रेशन में। फिर आगे चलते हैं। अब अगला सिंबल हमें मिला है क्लोजिंग पैरेंथेसिस। तो क्लोजिंग पैरेंथेसिस मिलने पर हमें क्या करना होगा, तो देखिए जब क्लोजिंग पैरेंथेसिस मिलेगा तब जो कुछ भी ओपनिंग पैरेंथेसिस और क्लोजिंग पैरेंथेसिस के बीच में आएगा वो सभी कुछ पॉप हो जाएगा। तो जरा यहाँ आप गौर फरमाएं, यहाँ कुछ इस तरह की सिचुएशन बनेगी। ये एक हमारा ओपनिंग पैरेंथेसिस है, फिर ये डिवीजन ऑपरेटर है, ये एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर, और यहाँ पर ये क्लोजिंग पैरेंथेसिस है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो पार्ट है ये एक ओपनिंग पैरेंथेसिस और क्लोजिंग पैरेंथेसिस के बीच में आ गया है। ये ये ओपनिंग पैरेंथेसिस है हमारा और ये है हमारा क्लोजिंग पैरेंथेसिस। कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं, ये ओपनिंग पैरेंथेसिस है और ये क्लोजिंग पैरेंथेसिस। तो ये पूरा एक एक गिफ्ट पैक हो चुका है, एक तरह से डब्बा पैक हो गया ये। इसका जोड़ीदार क्लोजिंग पैरेंथेसिस भी यहाँ पर मौजूद है। तो फिर क्या होगा ऐसे हालत में, क्या होगा? तो ऐसे हालत में ये होगा कि इन दोनों ही ओपनिंग और क्लोजिंग पैरेंथेसिस के दरमियान इनके बीच जो भी ऑपरेटर्स हैं उन्हें पॉप कर लिया जाएगा और पॉप करके पहुंचा दिया जाएगा postfix एक्सप्रेशन के अंदर, यानी कि कुछ इस तरह से। तो ये हमारा postfix एक्सप्रेशन है अभी तक का। अब इसके अंदर किसे पॉप कर लिया जाएगा? पहले एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर को पॉप कर लिया जाएगा और पॉप करके इसे यहाँ पहुंचा दिया जाएगा।
तो ये एक्सप्रेशन में आ गया एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर। फिर एक और कौन है, डिवीजन ऑपरेटर। तो इसके बाद फिर डिवीजन ऑपरेटर को पॉप किया जाएगा और ये डिवीजन ऑपरेटर आगे इसके आगे यहाँ आ जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये पूरा का पूरा यहाँ पर जो एक पैरेंथेसिस का जोड़ा था, इसके बीच में जो भी ऑपरेटर्स थे ये सारे के सारे ऑपरेटर्स पॉप कर लिए गए हैं और postfix एक्सप्रेशन में पहुंचा दिए गए हैं। अब आगे चलते हैं। अब अगला सिंबल मिला है हमें मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ मल्टीप्लिकेशन को आप क्या करें, stack के अंदर पुश करेंगे क्योंकि ये एक ऑपरेटर है, पर पहले ये चेक कर लें कि कहीं stack के टॉप पर कोई ऐसा ऑपरेटर तो नहीं है जिसकी प्रायोरिटी मल्टीप्लिकेशन से ज़्यादा या मल्टीप्लिकेशन के बराबर हो। तो इस वक्त अगर आप देखेंगे तो stack के टॉप पर जो ऑपरेटर है वो है माइनस सब्ट्रैक्शन का ऑपरेटर, जिसकी प्रायोरिटी मल्टीप्लिकेशन के ऑपरेटर से कम होती है। इसलिए मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर को हम stack में पुश कर देंगे और पॉप कुछ भी नहीं किया जाएगा। तो यहाँ आ गया है ये मल्टीप्लिकेशन। ये है हमारा अभी तक का postfix एक्सप्रेशन। अब चलिए आगे बढ़ें। अब अगला सिंबल मिला है ये जी, और जी क्या है, तो एक ऑपरेंड है, सीधा सीधा एक्सप्रेशन में चला जाएगा। अब अगला सिंबल है ये क्लोजिंग पैरेंथेसिस। तो ये क्लोजिंग पैरेंथेसिस आया हमारा। तो अब क्या होगा, तब आप समझ गए होंगे कि जैसे ही क्लोजिंग पैरेंथेसिस आया तो यहाँ पर एक डिब्बा बंद हो गया है, ये पूरा पैक बन चुका है यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो पहले इस मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर को पॉप कर लिया जाएगा, ये आ जाएगा यहाँ पर, और फिर उसके बाद इस माइनस को पॉप कर लिया जाएगा और ये आ जाएगा यहाँ पर। यानी कि कुछ इस तरह के हालात अब बन जाएंगे। तो इसे हम पॉप कर दिया यहाँ से, तो यहाँ से ये सारा, ये जो पूरा पैकेट है ये यहाँ से चला गया और कुछ इस तरह का हो गया है हमारा postfix एक्सप्रेशन।
अब आगे चलते हैं। अब अगला सिंबल है मल्टीप्लिकेशन का, तो इसे stack में जाना होगा और stack में जाएगा पर कुछ पॉप नहीं होगा, क्योंकि stack में इस वक्त जो टॉप पर ऑपरेटर है वो है प्लस, जिसकी प्रायोरिटी मल्टीप्लिकेशन से कम है, इसलिए यहाँ सीधा सीधा मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा। यहाँ पर ये वाली जो लाइन है इसे आप यहाँ लिखें, A B C asterisk. चलिए अब आगे चलते हैं। अब अगला सिंबल मिला है ये ऑपरेंड एच, तो ये हो गया हमारा एच। एच एक ऑपरेंड है, सीधा सीधा एक्सप्रेशन में पहुंचा दिया जाए इसे। यहाँ पर भी सेम वही लिख देता हूँ मैं। तो अब एच आया है, एच को भी हम postfix एक्सप्रेशन में पहुंचा देते हैं। अब लास्ट सिंबल पर हम आ गए हैं, यह है क्लोजिंग पैरेंथेसिस। तो ये क्लोजिंग पैरेंथेसिस स्कैन हुआ है, तो ये क्लोजिंग पैरेंथेसिस stack में जाएगा, पर stack में जाने पर क्या हो जाएगा, हम इस इसे stack में पूरा पुश भी नहीं करना, बस क्लोजिंग पैरेंथेसिस जब आपका एनकाउंटर हो जाए तब आप क्या कर सकते हैं कि जो ओपनिंग पैरेंथेसिस और क्लोजिंग पैरेंथेसिस के बीच के ऑपरेटर्स हैं उन्हें आप पॉप कर लीजिए। तो यहाँ पर अब पॉप कौन हो जाने वाला है, एस्ट्रिक्स और प्लस पॉप हो जाएंगे और पॉप होकर हमारे postfix एक्सप्रेशन में चले जाएंगे, मतलब कि हमारा stack पूरी तरह से खाली हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ कौन आ जाएगा, यहाँ पर ये एस्ट्रिक्स और प्लस पॉप होकर अब आ जाएंगे। तो A B C asterisk D E F exponentiation operator, division operator, G multiplication operator, subtraction operator, H multiplication operator, plus. तो आप देख सकते हैं कि ये पूरा का पूरा जो एक्सप्रेशन है ये है हमारा postfix एक्सप्रेशन।
A B C multiplication D E F exponentiation division operator, फिर जी है, फिर multiplication operator minus H multiplication operator plus. तो आपको जो प्रोग्राम बनाना है वो प्रोग्राम कुछ इसी तरह से आपको बनाना है कि आपको क्या करना होगा, एक stack आपको लेना होगा। stack को आप जैसे चाहे वैसे इम्प्लीमेंट कर लें, चाहे तो with the help of array आप इसे इम्प्लीमेंट कर लें या एज ए लिंक लिस्ट आप इसे इम्प्लीमेंट कर लें। आपको क्या करना होगा, एक infix एक्सप्रेशन इनपुट करवाना होगा। जैसे कि ये वाला है, ये infix एक्सप्रेशन है पूरा का पूरा। तो इस तरह का infix एक्सप्रेशन आप इनपुट करवाएं यूज़र से, और फिर बाय यूजिंग this stack और इस एल्गोरिथम को यूज़ करके आप उसे कन्वर्ट करें postfix एक्सप्रेशन के अंदर, कुछ इस तरह से। तो यही आज आपको प्रोग्राम बनाना है।